तो हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाने वाले हैं बर्गर। जनरली बर्गर हम सभी का फेवरेट होता है, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आज बर्गर की ही वीडियो बनाई जाए। तो आज हम बनाने वाले हैं बर्गर, और उसको बनाने के लिए हम क्या-क्या आज यूज़ करेंगे तो वही देखते हैं सबसे पहले। तो बर्गर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया हुआ है गाजर, शिमला मिर्ची, टमाटर, प्याज, इन सबको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। और साथ ही साथ मैंने लिया है हरी धनिया और हरी मिर्ची, अदरक और उबले हुए आलू। तो चलिए पहले जो बर्गर है उसकी भाजी बनाते हैं। तो बर्गर की भाजी बनाने के लिए मैंने एक तवा लिया है, उस पर मैंने बटर डाला है खूब सारा, और साथ ही साथ मैंने एक चम्मच तेल भी डाला है ताकि जो हमारा बटर है वो जले नहीं। तो अब हमारा बटर जो है वो मेल्ट हो गया है और अब हमने डाली है इसमें राई, जीरा, और अब हम इनको चटकने तक भूनेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो अब हम प्याज को थोड़ा भूनेंगे चलाते हुए, और अब हम ऐड करेंगे इसमें शिमला मिर्ची। और अब साथ ही साथ हम इसमें ऐड करेंगे गाजर, जो हमने बारीक कटी हुई गाजर ली थी उसको भी ऐड कर देंगे। और हम इसमें डालेंगे अदरक, हरी मिर्ची, और अब हम इसमें नमक डाल देंगे ताकि जो हमारी सब्जियां हैं वो जल्दी से पक जाएं। और अब हम सारी सब्जियों को एक से दो मिनट तक पकाएंगे। लेकिन हाँ, इससे पहले हम इसमें कश्मीरी मिर्ची जो पाउडर होता है ना वो भी ऐड कर देंगे ताकि जो इसमें कलर है हमारी भाजी का वो एकदम परफेक्ट आए, बहुत ही अच्छा आए। तो हमारी जो सब्जियां हैं वो लगभग पक चुकी हैं, तो अब हम इसमें टमाटर भी ऐड कर देंगे ताकि जो हमारे टमाटर हैं वो अच्छे से पक जाएं। अब हम इनको केवल एक से दो मिनट तक पकाएंगे ताकि जो हमारे टमाटर हैं वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। तो हमारे टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए आलू, इनको मैंने मैश कर लिया था पहले से ही। तो अब हम इसको मिक्स कर देंगे और हम सबसे पहले मसाले डालते हैं इसमें। तो हमने मसालों में डाला है हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, ये हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे, और धनिया पाउडर, और साथ ही साथ हम डालेंगे गरम मसाला पाउडर। और अब हम इन सबको मिक्स कर देंगे।
और मुझे भाजी में थोड़ा बटर कम लग रहा था, इसलिए मैंने बटर और ऐड कर दिया है। और अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैं मैशर की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर दे रही हूँ इनको, ताकि जो हमारी भाजी है वो एकदम परफेक्ट बने। और हमारी भाजी रेडी है। अब हम बस इसमें धनिया पत्ती डाल देते हैं और बस हमारी जो भाजी है वो बन गई, रेडी है वो। तो भाजी तो बन गई। तो चलिए अब जो बर्गर है वो भी बनाते हैं। तो बर्गर बनाने के लिए हमने सबसे पहले लिया है ये प्याज और टमाटर का सैलेड, और उसके बाद ली है हमने अमरूद और पुदीने की चटनी, और हमने लिया हुआ है यहाँ पे टमाटो सॉस। तो टमाटो सॉस का जो फ्लेवर है बहुत मीठा मीठा होगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा फ्लेवर को बैलेंस करने के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच शेजवान सॉस। इससे क्या होगा, हमारा जो फ्लेवर होगा वो मेंटेन हो जाएगा, मतलब बैलेंस हो जाएगा। अगर आप ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, वरना आप रिमूव भी कर सकते हैं, नहीं करना चाहें तो मत करिए ऐड। तो अब हमने बर्गर का जो ब्रेड है उसको ली है और हम इसको दो पीसेस में कट कर लेंगे। और अब हम इसके एक वाले जो इस वाले हिस्से पे जो हमने टमाटो जो सॉस बनाई है वो लगाएंगे। तो हम दोनों बर्गर के उस पे लगा लेंगे सॉस अच्छे तरीके से। तो हमने सॉस लगा ली है और अब हम इस पे लगाएंगे जो हमने भाजी बनाई थी वो। तो हमने इस पे भाजी लगा ली है। अब हम इस पे अपनी चीज़ स्लाइड रखेंगे, स्लाइस रखेंगे, सॉरी कितना सॉरी सॉरी बोलते हैं ना। तो हमने रख दी है चीज़ स्लाइस। और अब हम इस पे जो हमने सैलेड बनाया था वो रखेंगे। और उसके बाद जो हमने अमरूद और पुदीने की जो चटनी बनाई थी वो भी रखेंगे इस पे। काफ़ी यम्मी बनने वाला है ये बर्गर। हाँ, मुझे तो बनाते बनाते ही मुंह में पानी आ गया। <laughs> तो अब हम इस पे मेयोनीज सॉस डालेंगे, मेयोनीज डालेंगे। और मेयोनीज के बाद हम डालेंगे इसमें ओरिगेनो।
तो अब हम इसमें ऑरिगेनो डालेंगे थोड़ा सा। और अब हम जो ये वाला जो ब्रेड है उस पर मैंने अमरूद की चटनी लगा ली है अच्छे तरीके से। और बस अब हमारा जो बर्गर है वो रेडी है, बस उसको सेकना बाकी है। तो अब हम इसको सेक लेंगे तवे पे। तो अब हम तवे पे फिर से बटर डालेंगे और फिर हम बटर के मेल्ट होते ही इसको जो बर्गर है वो दोनों साइड से सेक लेंगे। तो अब हमारा, हम बर्गर को मेल्ट, सॉरी सॉरी बटर को मेल्ट कर लेते हैं और बर्गर, और अब मैंने इस पर थोड़ा सा पाव भाजी मसाला डाल दिया है ताकि जो हमारा जो ब्रेड है वो और भी टेस्टी हो जाए। तो अब हम इसको सेक लेंगे अपने बर्गर को दोनों साइड से। हम इसको पलट कर भी सेक लेंगे। तो हमारा बर्गर सिक चुका है और जो बर्गर है वो रेडी है। तो अब हमारा बर्गर रेडी है, हम इसको एक किसी भी सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। तो इसी तरीके से मैंने एक और बर्गर सेक लिए हैं। तो और हमने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। कितने अच्छे लग रहे हैं। तो गाइस आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा ये बर्गर अपने घर पर। सच्ची में बहुत ही अच्छे बनते हैं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो आप भी ट्राई करिएगा और अगर गाइस वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। <laughs> इसलिए आप सभी कर सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और हाँ, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा ताकि जो आने वाली वीडियो है उनकी notification आपको मिलती रहे। तो आज की वीडियो में तो इतना ही, अब मिलते हैं अगली वीडियो में।